नमस्कार दोस्तों, अब तक तो बागेश्वर बाबा को अंधमूलन श्रद्धा समिति के श्याम मानव ने ही चैलेंज किया था, लेकिन अब बाबा को चुनौती देने एक चोर भी आ गया है। इस चोर ने बागेश्वर बाबा के दरबार में हाथ साफ कर दिया है। दरबार के अंदर चोरी हो गई है। ये चोरी कोई 150 रुपए की चोरी नहीं थी, पूरे के पूरे चार लाख सत्तासी हजार रुपए की चोरी थी। दोस्तों, Bageshwar Dham वाले Dhirendra Shastri बाबा अपने चमत्कार से किसी के बारे में भी बता देते हैं, किसको क्या दिक्कत है, किसका दुश्मन कौन है, किसने कहाँ क्या कांड किया, सब कुछ। लेकिन अब उन्हीं के दरबार में उन्हीं के 36 भक्तों का सोना चोरी हो गया, पर किसी को कानों कान खबर तक नहीं हुई कि ये कैसे हुआ, किसने किया, कुछ नहीं पता। चमत्कारी बाबा को भी नहीं पता। पता तो तब लगा जब 50-60 लोगों की भीड़ पुलिस स्टेशन पहुंच गई। दोस्तों, हुआ ये कि मुंबई के मीरा रोड के पास बागेश्वर बाबा का दिव्य दरबार सजाया गया था। इस दरबार में Dhirendra Krishna Shastri के हजारों भक्त उन्हें सुनने के लिए आए थे। दरबार के पहले ही दिन जब प्रोग्राम खत्म हुआ तो एक तरफ तो लोग घर लौट रहे थे, लेकिन वहीं दूसरी तरफ करीब 50-60 लोगों की भीड़ मीरा रोड पुलिस स्टेशन पहुंच गई। इसमें ज्यादातर महिलाएं थीं। ये महिलाएं बहुत परेशान थीं। उनका कहना था कि उनके गले से मंगलसूत्र, सोने की चेन वगैरह Dhirendra Shastri के दरबार में चोरी हो गई है। रात भर पुलिस स्टेशन के बाहर ये भीड़ खड़ी रही। एक के बाद एक ये सभी महिलाएं बता रही थी कि उनका क्या-क्या सामान चोरी हुआ है। पुलिस भी अचानक से इतनी सारी भीड़ देखकर एकदम हैरान हो गई। हालांकि जो महिलाएं बागेश्वर बाबा में अर्जी लगाकर अपनी समस्या का समाधान ढूंढने गई थी, उन्हें आखिरकार पुलिस से ही अपनी शिकायत दर्ज करवानी पड़ी। अब इन महिलाओं की शिकायत के आधार पर पुलिस ने केस दर्ज करके जांच तो शुरू कर दी है, लेकिन दोस्तों बागेश्वर बाबा के दरबार में यह कांड कोई पहली बार नहीं हुआ है। इससे पहले बागेश्वर बाबा के कार्यक्रम श्री राम कथा में कलश यात्रा के दौरान भी ऐसी ही चोरी हुई थी। तब भी महिलाओं के गले से मंगलसूत्र गायब हो गए थे। हालांकि बाद में चोरी करने वाली दो महिलाओं को पकड़ लिया गया था। दोस्तों, वैसे तो Dhirendra Shastri ने मुंबई में इसलिए दरबार लगाकर अपने विरोधियों को चैलेंज दिया था कि जिसे खुजली है आ जाए, मरहम वो लगा देंगे, लेकिन लगता है उनका चैलेंज चोरों ने स्वीकार कर लिया, पर मरहम तो लगा नहीं, उल्टा भक्तों को लाखों का चूना अलग लग गया। अब सवाल यह है कि क्या बाबा अपनी दिव्य शक्ति से इन चोरों के नाम बता पाएंगे? आपको क्या लगता है? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस खबर में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो करें। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। नमस्कार।